ओम नमेशिवाय ओम नमेशिवाय दोस्तों आप सभी का आपके अपनी चैनल में एक बार फिर से आपका बहुत स्वागत है आपको सुबह उटकर किसका मुँ देखना चाहिए जिससे आपका पूरा दिन शुब मंगल और बहुत ही शानदार भी थे क्यूंकि सुबह की शुरुवात ही हमारे पूरे दिन की दिशा और निर्देशन को बताता है कि आज का दिन हमारे साथ क्या क्या चीज़े सकारतमक होने वाली है क्यूंकि हमारे पास सिर्फ 24 घंटे होते हैं जीने के लिए बाकी भविशे हैं, बाकी भूत हैं वरतमान जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ आज का दिन है तो इसके सुरुवात में हमें किसका मुँ देखना चाहिए और क्या करना चाहिए अगर आपको ये जान लेंगे तो शायद आपको बहुत सारे फाइदे मिल सकते ये कई सारे जातकों ने इस प्रयोग को प्योग में लाया है और उन्हें साथ दिन, आठ दिन के अंदर एक सकारतमक बहुत ही जादा सकारतमक फाइदा मिला है सबसे पहले आपको कभी भी सुबह उठकर खुद का मुँ नहीं देखना चाहिए बहुत से जातकों की और शायद आपकी भी आदत होगी अगर आपकी यह आदत है कि हाँ आप सुबह उठकर खुद का मुँ देखते हैं तो कमेंट से मुझे जरूर बता है खुद का मुँ कभी न देखें ये गलती बहुत से जातक करते हैं पर ये आप कभी ना करें. दूसरी सावधान ये रखना है कि बहुत सारे जातक सुबह उठते ही एकदम से उठाते हैं, कभी भी एकदम से न उठें, करवट ले और शान्ती के साथ उठें, क्योंकि वही से हमारा पूरा माइंड सेट अप डेवलप होता है के अभी तक आपने चैनल को सबस्क्राइब करें चैनल से जुड़ें बहुले नात का कोई एक नाम लिखे या या तो अगर अपनी इस ब्लत कोई कर दो सकते हैं रहां अपोंच्ट कर दोष्ट जब अब सब्सक्राइब सकते हैं और सबसे पहले और और लोगों के चेहरे मूह देखने की चाहिए कोशिश करें सबसे पहले है कि अपने माता पिता अगर आप चेहरा सुबहर से देखते हैं दोस्तों आपके नो के नो ग्रजों है कभी आपको नेगर्ट इंपक्त नहीं देंगे दूसरा है भगवान करश्ण और राधा की वो मन अपने कमरे मेंु जरूर लगा कर रखें। उससे भी आपको बहुत हद तक बहुत positive vibes चीरा है। तीजना है अपने गुरु की तस्वीर